प्रतिक मनुष्य इस धर्ती पर कर्म करता है क्योंकि कर्म करने के लिए है उसका जन्म हुआ है इस पृत्वी पर किसी भी मनुष्य का कर्म उसकी सोच एवं मानसकता का प्रतीक होता है मनुष्य के कर्म उसके विचारों एवं मानसकता के हनुरूप ही होते हैं जिस प्रकार इस संसार में दिन और रात होना निश्चित है उसी प्रकार से मनुष्य को उसके कर्मों का फल मिलना भी निश्चित है अर्थात मनुष्य के जीवन में अच्छा या बुरा होना उसके कर्म करने पनिर्वर करता है जैसे यदि हम आम का विर्क्ष लगाते हैं तो वह बड़ा होकर हमें फल के रूप में आम ही प्रदान दरेगा आम के विर्क्ष से हमें कभी भी किसी अन्य फल की प्राप्ती नहीं हो सकती ये किसी प्रकार से मनुष्य को अच्छे करने के प्लसुरों सफल और उच्छल मनुष्य की प्राप्ती होती है